अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत होंगे। दोस्तों, अभी भी बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे हैं कि यहाँ पे इतनी टेस्टिंग हो रही है, यहाँ पे इतना कोरोना निकल गया। मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल देखा, कोई बोला कि इंडिया आने वाले लोगों के लिए ग्यारह तरह के नियम चालू हुए हैं, कोई यार बोल रहा है कि इंडिया जो भी आएगा उनके लिए सात नियम लागू किए हैं सरकार ने, कोई बोल रहा है कि यहाँ पे इतना दस मिलियन लोगों को कोरोना टेस्टिंग हुआ, दस मिलियन केस मिले। ऐसे बहुत सारे अफवाह हैं जो उड़ रहे हैं यूट्यूब चैनल पे। तो इन सभी अफवाहों का जवाब आपको देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ऐसे लेटेस्ट अपडेट अच्छी जानकारी पाने के लिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन शुरुआत से पहले मैं आप लोगों को कुछ कमेंटों का जवाब दे दूं जो अक्सर मैं अपने यूट्यूब चैनल पर देता रहता हूं। अगर आपका भी कोई कमेंट हो, कोई अच्छा सा कमेंट हो, आपका कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, उसका जवाब मैं वीडियो में देने की ज़रूर कोशिश करूंगा। <clears throat> तो इसमें सबसे पहला जो सवाल ले आऊँ मैं, जो पहला कमेंट हमारे पास आया है वो आया है असलम अंसारी का। वो बोल रहे हैं कि मेरा तीनों डोज आधार पर लगा है, क्या मेरा फ़्लाइट सऊदी अरबिया का हो सकता है? तो भाई आधार पे जो भी आप जब आप भी कहीं भी इंटरनेशनल फ़्लाइट या इंटरनेशनल फ़्लाइट करते हैं तो उसमें आपका जो भी वैक्सीन लगा होना चाहिए वो passport पे लगाना चाहिए। और आपने बोला कि मेरा आधार पे लगा हुआ, तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है। कोविन के वेबसाइट पे जाइए, वहाँ पे आप लॉगिन करके या ऐप में भी जाइए, जो भी कोरोना का जो ऐप होता है उस ऐप में जाइए, लॉगिन कीजिए, वहाँ पर अपने मोबाइल नंबर डाल के जो मोबाइल नंबर आपने वैक्सीन लगवाते समय दिया था वो मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी आएगा। लॉगिन करने के बाद वहाँ से आप इंटरनेशनल सर्टिफिकेट होता है एक, उसमें जाएंगे तो वहाँ पे अपना पासपोर्ट नंबर डाल के जैसे उसको जनरेट करेंगे, चेंज करेंगे, वो आपका जो आधार कार्ड है वो हट जाएगा, वहाँ पे आपका पासपोर्ट नंबर आ जाएगा। इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर फिर भी आप नहीं कर सकते तो डिस्क्रिप्शन में मेरा whatsapp group link है, उस ग्रुप का मैं एडमिन हूँ, डायरेक्ट मेरे मुझे व्हाट्सअप कीजिए, पर्सनल मैसेज करेंगे व्हाट्सअप पे, मैं आपका करके दे दूँगा। आपको जाने आने जाने में कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है भाई। <clears throat> जो दूसरा कमेंट आया है वो है वारिस अली का। इनका कहना है कि सलाम अलैकुम भैया। वालेकुम सलाम भाई। बोले कि मैं वीज़ा मंगवाया हूँ सऊदी अरबिया से मुंबई ऑफिस में, तो मुझे इंटरव्यू देना पड़ेगा क्या, और क्या डॉक्यूमेंट ले जाना चाहिए, बूस्टर डोज लगवाना चाहिए, प्लीज़ सर बताइए। तो भाई मैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप बोल रहे हैं कि मैं सऊदी अरबिया का वीज़ा मुंबई ऑफिस में मंगवाया हूं। जब आपका वीज़ा आ चुका है, आप बोल रहे हैं कि वीज़ा मंगवाया हूं आ चुका है, तो आपको कोई इंटरव्यू कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है। और ऑफिस में बस आपको क्या लेकर जाना है, बस आपका पासपोर्ट डॉक्यूमेंट लगता है, इसके अलावा और कोई चीज़ नहीं लगता। हाँ, अगर आपका कोई, अगर आपका वीज़ा हाउस ड्राइवर वगैरह का है तो आपको लाइसेंस भी लेकर जाना पड़ेगा। और रही बात बूस्टर डोज की, तो ऐसी कोई भी ज़रूरत नहीं कि आप बूस्टर डोज लगवाएं, दो डोज वाले भी सऊदी अरब जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कोई कानून सऊदी अरब के लिए भी नया नहीं बना जिसके लिए बूस्टर डोज लगवाना चाहिए। हाँ, अगर आपका टाइम हो चुका है तो आप लगवा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, लगवा देंगे तो आप ही के फ़ायदा होगा, आपका नुकसान नहीं होगा उसमें। जो तीसरा कमेंट आया हमारे पास वो आया है इरशाद अहमद का, बोल रहे हैं कि कंस्ट्रक्शन वर्कर क्या है, मोफा पर लिखा हुआ है। भाई कंस्ट्रक्शन वर्कर वही होता है जो बिल्डिंग वगैरह घर बनती है, बहुत बड़े बिल्डिंगें बनती है, मॉल बनती है, वहाँ पे जो भी काम होता है वही कंस्ट्रक्शन वर्कर का आता है, यानी लेबर का काम आता है। ठीक है भाई, आपको हो सकता है आप समझ गए होंगे। ठीक है, और इसके बाद चौथा कमेंट हमारे पास आया हुआ है, वो आया हुआ है जहीरुद्दीन शेख का, बोलते हैं भाई इमिग्रेशन हो रहा है सऊदी अरबिया का। तो मैं भाई मैं जब से मैं इमिग्रेशन में वीडियो बना रहा हूँ करीब एक पाँच छः महीने से, मैं सबको यही बोल रहा हूँ इमिग्रेशन हो रहा है, इमिग्रेशन फ़िलहाल के लिए बंद नहीं है। जो बोल रहा है कि इमिग्रेशन बंद है उस झूठ बोल रहा है। इमिग्रेशन कभी बंद नहीं हुआ था, इमिग्रेशन चालू था, अभी भी चालू हुआ और आगे भी इंशाअल्लाह चालू ही रहेगा। आपको करवाना है तो हमें मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए, मैं अपना नंबर दूंगा या फिर whatsapp group में ज्वाइन होकर किसी से भी करवा सकते हैं, आपका इमिग्रेशन करके आदमी दे देगा। अभी आते हैं टॉपिक पे, जो बहुत सारे लोग अफवाह फैला रहे हैं यूट्यूब चैनल पे, इसके बारे में बता दूं भाई, जितने भी लोग अफवाह फैला रहे हैं कि ग्यारह देशों की फ़्लाइट बंद हो गई, पाँच देशों की फ़्लाइट बंद हो गई, भाई इसमें कोई अरब मुल्क नहीं है। जो लोग भी यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं वो लोग सऊदी के न्यूज़ दिखाते हैं, सऊदी के न्यूज़ के बारे में बताते हैं, सऊदी के बारे में बताते हैं, लेकिन जब दूसरे देश का के बारे में बताने से उसको क्या फ़ायदा, बस व्यू के लिए ऐसा लिख देते हैं कि भाई आए हमारा व्यू देखें, कहीं उनके मुल्क का तो नहीं है, कहीं अरब मुल्क का तो नहीं है। तो मैं आपको बता दूं ऐसा कोई कानून अभी बना नहीं है, कोई भी ऐसा कोई अनाउंस हुआ ही नहीं है कि अरब मुल्क में जो भी लोग रहते हैं उनके लिए कोई दिक्कत है। ठीक है, जितने लोग भी <clears throat> चार पांच मुल्क में बंद हुए हैं वो भी विदेशी हैं, अरब मुल्क का कोई नहीं है। जितने लोग भी अरब मुल्क यानी Saudi, Dubai, Kuwait, Bahrain, Oman, कहीं भी, कतर, कहीं भी जा रहे हैं, उनके लिए सेम पहले जैसा ही रूल है। ना ही उनको बूस्टर डोज की ज़रूरत है, ना ही उनको तीन वैक्सीन की ज़रूरत है, ना ही उनको कोई पीसीआर टेस्ट की ज़रूरत है, कोई चीज़ की, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बस ये लोग अफवाहें फैला रखे हैं कि लोग आए हमारे वीडियो देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल आगे बढ़े, बस वीडियो आए मेरी कुछ कमाई हो जाए, अफवाह कुछ भी हो, सही जानकारी कोई नहीं दे रहा है इस समय भाई। आप कोई भी चैनल देख लीजिए, सब के सब अफवाह ही फैलाए रखे हैं, कोई अच्छा जानकारी नहीं रहा। उसमें से एक चैनल तो बहुत बड़ा चैनल है, आप समझ सकते हैं, वो तो बिल्कुल अफवाह ही बस करता है। आपको पता होगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ, कमेंट आप कर सकते हैं, पूरी दुनिया जानती है। ज़्यादातर अभी उसके चैनल पे इतने कमेंट आते थे, पहले मैं देख रहा था, अभी उसके चैनल पर कोई कमेंट नहीं आता। क्यों? क्योंकि वो चैनल कमेंट का जवाब ही नहीं देता है। बोलता है कि कमेंट कीजिएगा मैं जवाब दूंगा, और जो कमेंट करते हैं लोग उसका जवाब ही नहीं देता है। तो आइए ऐसे चैनल से बच के रहिए, उनका चैनल ही देखना बंद करिए, तब वो अच्छे से काम करेंगे, तभी आपको अच्छे से जानकारी देंगे।
मैं उसी चैनल पर बोल रहा हूँ, उसने बोला कि 10 मिलियन लोगों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव निकला। इतना गलत गलत बात लिखा हुआ है, कहाँ निकला कहीं इसकी कोई जानकारी नहीं है। तो इन लोगों से आपको बच के रहना चाहिए। जो भी लोग कोरोना के हवाले से अफवाह फैला रहे हैं, बच के रहना चाहिए। ना ही सऊदी से जाने वालों के लिए, यानी अरब मुल्क, पूरे अरब मुल्क मैं बात कर रहा हूँ, सऊदी नहीं, पूरे अरब मुल्क की बात कर रहा हूँ। ना ही अरब मुल्क से जो लोग भी सऊदी इंडिया जा रहे हैं या फिर इंडिया से वापस आ रहे हैं, उनके लिए कोई कानून नहीं है, पूरी तरह छूट है। आप पहले जैसे जा रहे थे उसी तरह से आइए जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। सऊदी अरब आने के लिए बस आपको एक ही काम की ज़रूरत पड़ेगी, अराइवल रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। इसके अलावा कोई पेपर, कोई डॉक्यूमेंट, कोई पीसीआर टेस्ट कुछ भी नहीं लग रहा मेरे भाई। आप लोग इनके अफवाहों से बच के रहें तो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि उनका वीडियो देखकर आप उन पर विश्वास बिल्कुल मत कीजिए। चाहे भले मेरा वीडियो हो, मेरे पर विश्वास बिल्कुल मत कीजिए। पहले सर्च कीजिए सही क्या है गलत क्या है, उसके बाद ही किसी पर विश्वास कीजिए। क्योंकि यूट्यूब पे ज़्यादातर लोग अभी इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं, बस पैसे कमाने के लिए आ रहे हैं। पहले चाहे वो न्यूज़ गलत हो या फिर सही हो, इससे उसका कोई मतलब नहीं है। आपका भला हो या बुरा हो, उनसे उनसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप जो भी वीडियो देखें उस पर विश्वास इतना जल्दी मत कीजिए, ठीक है ना। अभी जो लोग भी सऊदी से या दुबई, बहरीन कहीं से भी इंडिया जा रहे हैं, उनके लिए कोई पीसीआर टेस्ट कुछ भी नहीं। वो दो परसेंट में भी वो लोग नहीं आते हैं। जो दो परसेंट लागू हुआ है, पाँच देशों के लिए लागू हुआ है, वही है चीन है, हांगकांग है, ऐसे ऐसे चार पाँच हैं, उनके लिए लागू हुआ है। वही Saudi Arab, Oman, Bahrain, Qatar, Dubai, इनके लिए कोई भी रूल, कोई भी नियम ऐसा कुछ भी है लागू नहीं हुआ है, ठीक है भाई। तो अभी आप लोग फ़िलहाल बेफिक्र होकर सफ़र कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। दो डोज वालों भी जा रहे हैं, तीन डोज वाले भी जा रहे हैं, सभी की एंट्री हो रही है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो, वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद।